ये है हमारा mi 11x device और इसके लिए एक रिसेंटली अपडेट आया था 13.0.9 इंडियन यूजर्स के लिए, जिसका आज हम यहाँ पे करने वाले हैं कंप्लीट battery charging test. और ये जो अपडेट था ओनली वन हंड्रेड एम बी का, लेकिन एक स्मॉल सा पैकेज आपके फ़ोन के कई सारे इशूज़ को फिक्स कर सकता है या फिर कई सारे इशूज़ भी क्रिएट कर सकता है। लेकिन भले ही नया फीचर्स ये ना दे पाए क्योंकि साइज़ स्मॉल है, बट बहुत सारी चीज़ों में इसका बहुत बड़ा योगदान हो सकता है। तो इसके टू टाइम से बैटरी ड्रॉप और चार्जिंग स्पीड में प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो आज हम चेक करेंगे कि क्या इस अपडेट के अंदर ये प्रॉब्लम स्टिल देखने को मिलता है या फिर सॉल्व हो चुका है। इसलिए पूरा लास्ट तक वॉच करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके सपोर्ट के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए फटाफट सेटअप लगाते हैं और शुरू करते हैं battery charging test. तो इन द बॉक्स आने वाला चार्जर मैंने यहाँ पे बोर्ड से कनेक्ट कर दिया है, बस प्लग इन करना है और स्टॉप वॉच को स्टार्ट करना है और हमारा फ़ोन चार्जिंग लेना है जो शुरू कर देगा। ठीक है, तो जस्ट यहाँ पे हम इसे करते हैं इन और यहाँ पे स्टार्ट। जैसे ये फाइव परसेंट के आसपास होता है यानी रेड से ग्रीन होता है, हम इसे ऑन कर लेंगे, क्योंकि हर बार मैं आपको जो battery charging test देता हूँ ना वो रियल लाइफ यूजेज के हिसाब से होता है कि अगर आप डेली लाइफ में चार्ज करते हो तो क्या क्या चीज़ें होती है, वाईफाई ऑन रहता है, नेटवर्क रहता है आया हुआ, जिसमें थोड़ा बहुत डेटा लॉस भी होता रहता है और बैटरी लॉस भी होता है। तो सेम उसी तरीके से यहाँ पे हम सब कुछ चेक करेंगे और हर बार मेरा यही टेस्टिंग रहता है, क्योंकि वो जो भाई कंपनी में टेस्ट किया जाता है ना उसमें तो बहुत सारे रूल रेगुलेशन फलाना ढिगाना होते हैं, तो वो तो रियल लाइफ में काम नहीं आता, लेकिन रियल लाइफ का जो यूजेज होता है ना वो चीज़ आपको यहाँ पे पता चलेगी। तो अभी फ़िलहाल स्टिल आप देख सकते हो जीरो परसेंट तक हुआ है और पिछले टाइम ये बग देखने को मिल रहा था मेरे डिवाइस के अंदर, जो कि एक अपडेट के बाद आया था कि फाइव परसेंट और सेवन परसेंट पे डायरेक्ट ऑफ होता था और वहीं से चार्जिंग लेता था, बट आपने यहाँ पे देखा कि जीरो परसेंट है। और ये सेम प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों के साथ रहा है कि उनका फ़ोन फाइव परसेंट या सेवन परसेंट के बाद ऑटो ऑफ हो जाता है और जब चार्जिंग पे डालते हैं तो वहीं से शुरू होता है, बट यहाँ पे इस बार मेरा जीरो रहा है। तो आप कमेंट करके बताना कि क्या आपके अपडेट के बाद ये सेम चीज़ें आपके साथ भी सॉल्व हो गई है, फिर आपका स्टिल सेवन या फाइव या ट्वेल्व के बाद डायरेक्ट ऑफ हो जाता है, क्योंकि एक काफ़ी पुराना प्रॉब्लम है हमारे mi 11x के अंदर जो कि अभी तक बहुत सारे लोग फेस कर रहे हैं, बट मेरा सॉल्व हो गया था, बीच में फिर आ गया था और यहाँ पे फिर से सॉल्व हो चुका है। तो आप चेक करो और बताओ। तो यहाँ पे भाई थ्री से फोर मिनट कंप्लीट हो चुका है और बैटरी परसेंटेज की अगर हम बात करते हैं तो नाइन परसेंट हो गया है और अभी स्टिल हमें जो रेड देखने को मिलता है, बट अब फिलहाल ऑन कर लेते हैं क्योंकि इतने पे हमारा फ़ोन है जो ऑन हो जाएगा। तो चलिए पावर बटन प्रेस करते हैं और ऑन करते हैं और डेली लाइफ टेस्टिंग यहाँ से शुरू हो जाती है हमारी। तो फिलहाल हमारा फ़ोन है जो ऑन हो चुका है, सिम कार्ड हमारा यहाँ पे डाला हुआ है। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे इसका जो है वाईफाई प्लस मोबाइल डेटा दोनों को ऑन कर देता हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब डायरेक्ट हम स्विच करते हैं अपने बैटरी परसेंटेज के ऊपर और यहाँ पे आप देखोगे कि भाई टेन परसेंट अभी आपको बैटरी है जो दिखाई दे रहा है। अब धीरे धीरे जैसे जैसे चार्ज होगा मैं सारी चीज़ आपको बताता जाऊँगा और यहाँ पे हीटिंग भी चेक करेंगे कितना ये वार्म होता है चार्जिंग के टाइम पे। तो यहाँ पे भाई पंद्रह मिनट हो चुका है कंप्लीट और अगर बैटरी परसेंटेज की बात करें तो हमारा जो बैटरी अभी पहुँचा है वो है ओनली ऑन ट्वेंटी सेवन मिनट। वहीं पर अगर हीट की बात करें कि कितना ये वार्म हुआ है तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो टेम्परेचर हमें दिखाई दे रहा है वो है 34, जो कि बिल्कुल ही नॉर्मल है। और वहीं पे चार्जर के टेम्परेचर की बात करें तो ये हमारा 33.9 देखने को मिलता है, यानी दोनों करीब करीब एक जैसा ही हमें दिखाई देता है। और नॉर्मल यहाँ पे सरफेस का टेम्परेचर की बात करें तो वह है यहाँ पे 27। तो यहाँ पे भाई 30 मिनट पूरा कंप्लीट हो चुका है और अब देखते हैं हमारा बैटरी परसेंटेज की कितना यहाँ पे शो हुआ है। तो यहाँ पे हमारा हो चुका है 53% जो कि 30 मिनट में हुआ है। अब थोड़ा टेम्परेचर फिर से चेक कर लेते हैं। तो जो हमारा सरफेस टेम्परेचर है वो है 27.3। अगर यहाँ पे हम फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो ये है हमारा 36.4। अगर हम चार्जर के टेम्परेचर की बात करें तो वो है हमारा 35.3, यानी थोड़ा सा यहाँ पे कम हो चुका है, यानी बैलेंस हो गया है, ऐसा नहीं कि ज़्यादा था। और ये भाई बिल्कुल ही कोई हीट वगैरह नहीं कहा जाता है, तो सब कुछ यहाँ पे फिलहाल ओके चल रहा है। अब डायरेक्ट हम यहाँ पे मिलते हैं फुल चार्ज होने पे और सब कुछ कंपेयर करेंगे कि पिछले टाइम कैसा था, उससे कितना इंप्रूवमेंट आया है, battery backup कैसा था और अभी के टाइम पे battery backup कैसा मिलता है हमारे फ़ोन के अपडेट हो जाने के बाद। तो ये है एक अनबिलीवेबल रिजल्ट जो कि पिछले टाइम से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। यहाँ पे फाइनली मेरा फ़ोन है जो चार्ज हो चुका है 100% जीरो से, और यहाँ पे जो आप टाइमिंग देखोगे ना वो है वन आवर्स फोर्टी वन मिनट, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और इतना हमें देखने को नहीं मिला था। तो क्या ये अपडेट काफ़ी बेकार है? नहीं, यहाँ पे कुछ ऐसी भी चीज़ है जो कि आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। तो ये too good plus too bad वाला है जो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, क्योंकि अगर इसे हम कंपेयर करें पिछले टाइम के चार्जिंग टाइम को लेके, तो यहाँ पे आप देखोगे पिछले टाइम का जो हमारा टेस्टिंग था वो था only on one hour seven minute का, जो कि हमें स्टार्टिंग में ही हमारे फ़ोन के साथ ये टाइम देखने को मिलता था, जो कि काफ़ी टाइम तक सही रहा था। लेकिन पिछले कुछ अपडेट में ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। बट जो लास्ट अपडेट आया था 13.0.8 उसमें इसे ठीक कर दिया गया था, लेकिन वहाँ पे बैकअप बहुत ज़्यादा डाउन था और 13.0.7 के ऊपर भी बैकअप बहुत ज़्यादा डाउन था, क्योंकि 13.0.5 और 6 पे काफ़ी हद तक सही बैकअप था, लेकिन उसके बाद डाउन हो गया था। लेकिन यहाँ पे चार्जिंग हमारा पिछले टाइम था जो कि काफ़ी सही, बट इस टाइम ये काफ़ी इंक्रीज हो गया है, जो कि आप देख पाओगे, और ये काफ़ी बुरा लगा मुझे। और यहाँ पे सिर्फ सिर्फ 2% कंप्लीट होने में इसने करीब करीब 30 मिनट टाइम लगाया, यानी 98, 99 और 100 होने में इसने 30 मिनट का टाइम ले लिया है। और कुछ लोग क्या करते हैं भाई 10 मिनट, 15 मिनट या 20 मिनट है जो चार्जिंग पे डालते हैं, और उसके बाद कैलकुलेटर निकाल के कैलकुलेट करके बता देते हैं भाई 10 मिनट में 10% हुआ तो 100 मिनट में 100 होगा। तो ये हमेशा गलत होता है, क्योंकि जिस तरीके से बैटरी चार्ज होता है, जिस तरीके से 95, 98, 99 पहुंचता है, वैसे वैसे चार्जिंग स्लो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, ताकि बैटरी के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े और बैटरी का बैकअप जो है लॉन्गर रहे, बैटरी जल्दी ख़राब ना हो। लेकिन कुछ लोगों को ये पता नहीं होता है और खुद को ज्ञानी समझते हैं और वीडियो बना के दे देते हैं कि भाई इस तरीके से ये होगा। तो ये चीज़ आप कभी भी मत देखना और ना ही बिलीव करना उसके ऊपर, क्योंकि वो रियल नहीं होता।
अब आप चेक करके बताना, अगर आप अपडेट करते हो ये जो कि लेटेस्ट अपडेट मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ 13.0.9, तो क्या आपको भी इतना ही टाइमिंग मिलता है या पहले जैसे ही वन आवर सेवन मिनट के आसपास का देखने को मिलता है, ये आप कंफर्म करना। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक ही अपडेट अलग अलग यूजर्स के लिए अलग अलग तरीके से काम करता है। किसी को बग मिल जाते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो किसी का सुपर स्मूथ होता है, तो किसी का battery drain होता है, तो किसी का फास्ट चार्जिंग होता है। तो इसलिए आप कंफर्म करना, और ऐसे भी मैं बाकी लोगों से बात करने वाला हूँ और फाइनल वीडियो में सब कुछ आपको मैं बता दूंगा। लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जो कि हमारा यहाँ पे है बूट टाइमिंग का, कि बूट टाइम कितना लगता है, तो पिछले टाइम की अगर हम बात करें बूट टाइमिंग तो वो था हमारा 90 टू 20 सेकंड के आसपास का। तो इस बार का हम चेक करते हैं बूट टाइमिंग हमें है जो क्या देखने को मिलता है। तो फिलहाल मैंने इसे अनप्लग कर दिया है और फिलहाल मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसे स्विच ऑफ। स्विच ऑफ हो जाने के बाद मैं यहाँ पे पावर बटन प्रेस करने वाला हूँ, यहाँ पे स्टार्ट जैसे ही यहाँ पे होगा हम इसे ऑन कर लेंगे और देखते हैं कि कितना टाइम यहाँ पे लगाता है ये बूट होने में, क्योंकि पिछला टाइम तो भाई हमारा 90 से 20 सेकेंड के आसपास का था, बट इस बार देखते हैं ये डाउन होता है या फिर इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 18 टू 19 देखने को मिला, यानी एक सेकंड का डिफरेंट यहाँ पे है जो कि चालू बंद करने में भी हो जाता है। तो यहाँ पे बूट टाइम थोड़ा सा बेटर मैं कहूँगा कि पहले वाले से है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे बैकअप का कि बैकअप हमें कितना मिलता है। तो कुछ पिछले रिसेंटली बैकअप का भी मैं यहाँ पे डिटेल शेयर करना चाहूँगा, जो कि आप देखोगे यहाँ पे फाइव आवर्स फोर्टी सिक्स मिनट का स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला था 13.0.5 पे, जो कि बेहतरीन MIUI का अपडेट था जिसमें सब कुछ परफेक्ट था। लेकिन हाँ, हर एक यूजर का अलग अलग यूजेज होता है जिसके हिसाब से अलग अलग बैकअप मिलता है। बट मैं जब भी कोई भी वीडियो आपको देता हूँ अपडेट से रिलेटेड, तो सेम टाइप का मैं टेस्टिंग करता हूँ ताकि आपको सब कुछ बता पाऊँ और कंपेयर करके दिखा पाऊँ कि पहला कितना था और बाद में कितना था। क्योंकि अगर हर टाइम डिफरेंट डिफरेंट टाइप का टेस्टिंग हुआ तो डिफरेंट रिजल्ट आएगा, बट मैं वो ऐसा कभी नहीं करता। तो ये 13.0.5 का, उसके बाद यहाँ पे जो हमें बैकअप देखने को मिलता है जो कि 13.0.8 का है, वह है ओनली ऑन फोर आवर सिक्स मिनट का, जो कि रिसेंटली अपडेट था और इसमें काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट आया था, क्योंकि जो 13.0.7 था उसमें ओनली ऑन थ्री आवर्स का ही हमें बैकअप देखने को मिल रहा था, जो कि पिछले अपडेट में थोड़ा सा बेटर हुआ था, बट स्टिल और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत थी। और ये है हमारा 13.0.6 का बैकअप, जो कि फोर आवर्स फिफ्टी नाइन मिनट का, यानी फाइव आवर्स का था, जो कि थोड़ा सा इंप्रूव था, लेकिन लास्ट वाले में काफ़ी ज़्यादा हमें डाउन देखने को मिला था। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे रिसेंटली जो कि अभी मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ 13.0.9, इसका बैकअप हमें कितना देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप देखोगे मैंने भाई 100 से 1% तक कंटिन्यू यूज किया है, हर बार की तरह सेम तरीके से टेस्टिंग किया है। और इस बार का जो मेरा यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिला है वो है फोर आवर्स फिफ्टी एट मिनट का, और इसके बाद फ़ोन हमारा ऑफ हो गया था, यानी फाइव आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिला, जो कि थोड़ा सा और बेटर हो चुका है, क्योंकि जो थर्टीन पॉइंट जीरो पॉइंट हमें एट का अपडेट देखने को मिला था रिसेंटली, उसमें हमारा जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग था वो ओनली ऑन है जो फोर आवर्स के आसपास का था, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे वन आवर्स का और इंप्रूवमेंट हुआ, यानी हर एक अपडेट में रिसेंटली से थोड़ा थोड़ा इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन जो रिसेंटली हमारा जो चार्जिंग टाइमिंग था वो थोड़ा बेटर था, जो कि हमें देखने को मिला था ओनली ऑन जो कि वन आवर सेवन मिनट का था। लेकिन इस बार यहाँ पे ये थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज होकर वन आवर फोर्टी वन मिनट तक है जो जा चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पे स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप की कि हमें कितना देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप देखो ये है हमारा 98%। उसके बाद जब मैं इसे मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये 96 आ जाता है, यानी फुल नाइट में ओनली ऑन 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, इससे ज़्यादा ड्रॉप नहीं हुआ, जो कि सही है और पिछले टाइम भी यही था। तो यहाँ पे भाई बैकअप काफ़ी अच्छा मिला है। परफॉर्मेंस तो मैंने आपको फीचर्स वाले वीडियो में बता दिया था, लेकिन फाइनल रिव्यू में मैं सब कुछ ऐड कर दूंगा, आप लोगों का ओपिनियन वगैरह और बाकी वो क्या बग और क्या इंप्रूवमेंट देखने को मिला है वो सारी चीज़ें, इसलिए फाइनल वीडियो का वेट कर लेना, क्योंकि ऐसे भी ये जो अपडेट है ना 13.0.9 अभी स्टिल है जो बीटा टेस्टिंग में चल रहा है, कुछ ही दिनों में सभी को मिल जाएगा। तो जब सभी को रोल आउट होना शुरू होगा ना तभी मैं आपको फाइनल वीडियो दूंगा, ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि अपडेट आपको करना चाहिए या नहीं, क्योंकि बैटरी के मामले में ये अच्छा अपडेट होने वाला है, लेकिन वहीं पर चार्जिंग के मामले में ये थोड़ा बुरा होने वाला है, लेकिन फाइनल अभी बाकी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, और कस्टम रोम के वीडियोज आपको चाहिए तो मैं एक सेकंड channel है उसे भी आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो thanks for watching, bye bye.